डिजिटल इंडिया ने यूपी के उन्नाओं में रहने वाले ओम प्रकास सींजु को भी डिजिटल एंटर्प्रिनर बना दिया है उन्होंने अपने गाउं में एक हजार से ज़्यादा ब्राडबेंड कनेक्शन सापिट किये हैं ओम प्रकास जी ने अपने कॉमन सर्विस सेंटर के आस्पा निशुलक वाइफाई जोन का भी निर्मार किया जिससे जरुवतमन लोगों की बहुत मदद हो रही हैं ओम प्रकास जी का काम अब इतना बढ़ गया है कि उन्होंने बिच से जादा लोगों को नोकरी पर रख लिया है इलोग गाउं के स्कूल अस्पतार तैसील आफिस और अंगनवाडी के अंदरों तक ब्राडबेंड कनेक्शन पहुचा रहे हैं और इसे रोजगार भी प्राप्त कर रहे हैं कॉमन सर्विस सेंटर की तरह ही गवर्मेंट इ मार्केट प्लेस यानि जेम पॉर्टर पर भी ऐसी कितनी सक्से स्टोरी देखने को मिल रही है साथ्यों मुझे गाउं से ऐसे कितने ही संदेश मिलते हैं जो इंटरनेट की वज़न से आये बढ़लाओं को मुझसे साजा करते हैं इंटरनेट ने हमारे युवा साथ्यों की पढ़ाई और सिखने के तरीकों को ही बदल दिया है जैसे कि यूपी की गुडियां से जब उन्नाव के अमोया गाउं में अपनी सथुरार आई तो उन्हें पढ़ाई की चिंता हुई लेकिन भारत नेट ने उनकी चिंता का समधान कर दिया गुडियां ने इंटरनेट के जर्गे अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाया और अपना ग्रेजुएशन भी पूरा किया गाउं गाउं में से कितने ही जीवन डिजिटल इंडिया भ्यान से नई शक्ति पा रहे हैं आप मुझे गाउं के डिजिटल इंटर्परिनर के बारे में जादा से जादा लिख करके भेजें और उनकी सक्से स्टोरिज को सोचल मेडिया पर भी जरूर साजा करें जो सुविधाएं कभी सिर्फ बड़े शहरों में होती थी वो डिजिटल इंडिया ने गाउं गाउं में पहुचा दी है इस वज़े से देश में नए डिजिटल इंटर्परिनर पैदा हो रहे हैं राजस्तान के अजमेर जिले के सेठा सी रावज जी दरजी ओनलाइन इस्टोर चलाते हैं आप सोचेंगे ये क्या काम हुआ दरजी ओनलाइन दरसल सेठा सी रावज कोविड के पहले टेलरिंग का काम करते थे कोबिड आया तो रावत जी ने इस चुनोटी को मुश्किल नहीं बलगी आउसर के रूप में लिया। उन्होंने Common Service Center यानी CSCE Store जोइन किया और ओनलाइन कामकार शुरू किया। उन्होंने देखा कि ग्राहक बड़ी संख्या में मास्का ओडर दे रहे हैं। उन्होंने कुछ महिलाओं को काम पर रखा और मास्क बनवाने लगे। इसके बाद उन्होंने दरजी ओनलाइन नाम से अपना ओनलाइन स्टोर शुरू कर दिया। जिसमें और भी कही तरह से सेंक्डो महिलाओं को उन्होंने अपने यहां रोजगार दे रखा है।